So hello everyone, this is S Swastik and you are watching College Guide. तो दोस्तों एक बहुत अच्छी नोटिस आ गई है स्लाइड अप से रिलेटेड। जितने भी बच्चे बहुत परेशान हो रहे थे पिछले कुछ दिनों से कि भैया स्लाइड अप का ऑप्शन नहीं मिल रहा है, अगर मैंने जो कॉलेज चुना था मुझे वो मेरे मन अनुसार कॉलेज भी नहीं मिला है, अब मैं करूँ तो करूँ क्या? क्या मुझे जा कर के एडमिशन लेना होगा जहाँ मुझे कॉलेज मिल गया है वहीं पे, या फिर अगर मैं इंतज़ार करता हूँ एडमिशन नहीं लेता हूँ तो क्या मेरा नाम हटा दिया जाएगा, या फिर अगर मैं जिस कॉलेज में एडमिशन के लिए दिया गया वहाँ एडमिशन नहीं लेता हूँ तो क्या मुझे ऑप्शन मिलेगा दोबारा किसी और कॉलेज में एडमिशन लेने का। इस वीडियो में हम आपको सारी जानकारी देंगे, तो पूरा अंत तक देखना। और हाँ, स्लाइड अप की बहुत बड़ी नोटिस आई है, उसको भी हम तुम आज शेयर करने वाले हैं, ठीक है। ध्यान से देखिएगा वीडियो को, अच्छी तरह से देखिएगा, स्किप मत करिएगा। तो देखिए यहाँ पे मेरे पास एक अखबार की कटिंग है, यहाँ पे कुछ इस प्रकार देखिए क्या क्या दिया गया है कि स्नातक नामांकन के लिए पहली मेधा सूची हुई जारी, ऑनलाइन एडमिशन के लिए छात्रों को एसएमएस से भेजा गया लिंक। इसमें पूरी डिटेल दी गई है स्लाइड अप के बारे में, तो ध्यान से सुनो क्या क्या है। देखो जूम करके मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पे ऐसा कुछ कहा जा रहा है कि देखो ध्यान से ध्यान से देखना, हर लाइन को समझना। पाटलिपुत्रा विश्वविद्यालय ने स्नातक नामांकन के लिए प्रथम मेधा सूची सोमवार को विवि की वेबसाइट पर जारी कर दी थी। उस लिस्ट में college wise cut off marks हैं। हर कॉलेज में हर ऑनर्स कोर्स के लिए कैटेगरी वाइज कट ऑफ अलग अलग दिया गया। जैसे कि हमें सबको, हम इस सब बारे में हमको ये जानकारी पता है कि कैटेगरी सब्जेक्ट वाइज हर कट ऑफ आया है और उसके बाद फिर जनरल, ओबीसी, एससी ऐसे करके कट ऑफ का लिस्ट जारी हो गया है। अब अब दूसरी बात यह है कि यहाँ पे बताया गया है कि कुल अस्सी हज़ार के आसपास बच्चों को एसएमएस से लिंक भेज दिया गया है कि आप जाके एडमिशन ले लीजिए। अगर उनका कॉलेज उनको पसंद है, मतलब अगर वो देख रहे हैं कि जो एडमिशन के लिए उन्हें कॉलेज दिया गया वो सब सही है, उनके अनुरूप है, तो वो जाकर एडमिशन ले लें। लेकिन यहाँ पे गौर करने वाली बात है कि मनचाहा कॉलेज न मिलने पे, नहीं मिलने पर कर सकते हैं स्लाइड अप। यानी कि अब जैसे जो कन्फ्यूज़न थी बहुत दिनों से नोटिस हमें दिखा दिखा करके कहा जा रहा था कि ये नोटिस पहले दे दिया गया। रुको मैं नोटिस भी दिखा देता हूँ तुम लोगों को। नोटिस में हमें बताया गया था कि भाई ऐसा नोटिस निकला है कि चार पाँच को लिस्ट अपडेट करने के लिए, कॉलेज रीअरेंज करने के लिए आपको मौका दिया गया है, तो अब आपको मौका नहीं मिलेगा स्लाइड अप का। ऐसा ऐसा हमें अफवाहें पूरी सुनने को मिल रही थी, तो बहुत टेंशन में थे सभी स्टूडेंट कि अब क्या होगा, मतलब क्या हमें उसी एडमिशन लेना पड़ेगा जहाँ पे कॉलेज में दे दिया गया, या फिर क्या कर सकते हैं इसमें। तो देखो यार, यहाँ पे अब टेंशन लेने की बात नहीं है, क्योंकि यहाँ पे नोटिस आ गया है कि वीवी के परीक्षा नियंत्रण प्रोफेसर प्रवीण कुमार ने बताया है, यानी कि ये एक पूरा जो नोटिस है वो ऑफिशियल नोटिस है, कोई इधर उधर की बात नहीं है। सीधी सी बात है कि अब देखो तुम्हें स्लाइड अप का ऑप्शन कैसे कैसे मिलेगा। जिन छात्रों को मनचाहा कॉलेज नहीं मिला है वह प्रथम लिस्ट के अनुसार नामांकन नहीं लेना चाहते हैं, वे स्लाइड अप कर सकते हैं। उन्हें ऑनलाइन पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं है, इसको ध्यान रखना, ऑनलाइन पेमेंट नहीं करना है। अगर तुम्हें लग रहा है कि तुम्हारे पास जो कॉलेज दिया गया वो तुम्हें पसंद नहीं है, तो एक चांस मिलेगा स्लाइड अप करने का।
ताकि तुम अपना जो तुम कॉलेज चुने उन कॉलेज के ऊपर के कॉलेज, जैसे तुम्हें अगर पाँचवें नंबर पे कोई कॉलेज मिला है, फिफ्थ नंबर का कॉलेज, और तुम चाहते हो कि वन से लेके फोर्थ में से कोई एक कॉलेज मिल जाए, तो उस कैट उस सिचुएशन में तुम स्लाइड अप कर सकते हो और उसमें तुम्हें जैसे पाँचवा नंबर का जो कॉलेज मिला है वहाँ जाके ऑनलाइन पेमेंट नहीं करना है, ये बात याद रखना, ऑनलाइन पेमेंट नहीं करनी है, पेमेंट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। और क्या होगा उनके लिए, उनके लिए वहाँ स्लाइड अप का ऑप्शन दिया जाएगा, मतलब स्लाइड अप का ऑप्शन जल्द आने वाला है। छात्र स्लाइड अप कर देंगे तो दूसरी मेधा सूची में उनका नाम आ जाएगा। जो जैसे स्लाइड अप करता है कोई अगर छात्र, तो दूसरी मेधा मेधा सूची जब जारी की जाएगी उसमें उसका नाम आएगा और उस लिस्ट में भी जो कट ऑफ जिस हिसाब से होगा, जितना कट ऑफ गिरेगा उस हिसाब से तुम्हें बचे हुए कॉलेजों में जो भी तुम तुम्हारा कॉलेज था, जैसे पाँच नंबर का कॉलेज कोई आया तो उसके ऊपर के कॉलेज में ही तुम्हें आ सकता है। तो फिर सेकंड merit list जब आएगी तो सेकंड merit list का इंतज़ार करना है और सेकंड merit list में ही तुम्हें देखने को मिलेगा कि कौन सा कॉलेज मिला। तो स्लाइड अप का ऑप्शन तो आने वाला है, ये गारंटी आ गई, ठीक है। अब स्लाइड अप सेकंड लिस्ट होगी। इसी प्रकार तीसरी सूची, अब देखो ध्यान से सुन लो, पिछले साल तक क्या होता था कि हम लोग स्लाइड अप करते थे दो बार, मतलब कि फर्स्ट लिस्ट आई उसके बाद सेकंड लिस्ट में भी स्लाइड अप किया। लेकिन यहाँ पे क्या जानकारी दी गई है कि दूसरी लिस्ट में खाली रहेगा, देखो यहाँ पे जो सीट खाली रहेगी तो दूसरी लिस्ट में उसे भरा जाएगा। इसी प्रकार तीसरी सूची फिर राउंड तक, तीसरी सूची फिर स्पॉट राउंड तक सूची जारी की जाएगी। मतलब कि जैसे हम लोग थर्ड राउंड तक वहाँ पे करते थे कि दूसरा स्लाइड अप भी करते थे, यहाँ चांस कम है कि सेकंड बार तुमको स्लाइड अप का मौका मिलेगा, लेकिन हाँ सेकंड स्लाइड अप का भी चांस आ सकता है कि थर्ड जो merit list जारी होगी उसके लिए भी तुम स्लाइड अप कर सकते हो। मान के चलो कि सेकंड लिस्ट में भी तुम्हें कॉलेज मन चाह नहीं मिला और तुम सोच रहे हो कि एक बार फिर से मैं स्लाइड अप करके देख लेता हूँ, तो थर्ड लिस्ट भी जारी हो सकती है, लेकिन ये निर्भर करेगा कि जो भी तुम्हारा कॉलेज है उसमें सीट कितनी बची हुई है। अगर सीट बची हुई है तो उस कॉलेज में तुम्हें एडमिशन मिल पाएगा स्लाइड अप करने के बाद, नहीं तो नहीं मिल पाएगा, ठीक है। फिर लास्ट में एक जो स्पॉट राउंड आता था, स्पॉट राउंड, उसके लिए अलग से सूची जारी की जाएगी। स्पॉट राउंड में होता यह था कि तुम्हें ऑफलाइन या ऑनलाइन, इस बार तो हो सकता है कि ऑनलाइन ही होगा, सारे काम ऑनलाइन रहे, तो वहाँ पर पे तुम्हें जा करके जाना पड़ता था और वहाँ जा करके तुम्हें स्पॉट में एडमिशन लेना पड़ता था, वहीं पे ऑफलाइन फॉर्म भरना पड़ता था कॉलेज में। फॉर एग्जांपल अगर बीडी कॉलेज है तो बीडी कॉलेज में जा करके तुम्हें फॉर्म भरना पड़ता था। तो स्पॉट राउंड के लिए अलग से इस बार सूची जारी की जाएगी, ठीक है। जैसे हर साल होता है वैसे ही इस बार भी अलग सूची जारी होगी। जो दूसरी लिस्ट जो है बीस सितंबर व तीसरी लिस्ट चार अक्टूबर को जारी होगी। मतलब सेकंड लिस्ट का यहाँ पे डेट है कि बीस सितंबर और जो फोर्थ थर्ड लिस्ट है वो चार अक्टूबर को जारी होगी। और ऑन स्पॉट जो merit list होगी वो अट्ठारह अक्टूबर तक, देख लो अट्ठारह अक्टूबर तक आएगी। इसी प्रकार तुम्हें बताया गया है यहाँ पे और जानकारी भी दिखा देता हूँ कि मतलब कुल मिला के ये जानकारी समझ लो कि स्पॉट राउंड जो था वो अब आएगा। स्पॉट एडमिशन के लिए जितनी टेंशन हो रही थी कि स्पॉट आएगा या नहीं आएगा, स्पॉट आ गया है भाई, जल्द ही अवेलेबल भी हो जाएगा वेबसाइट पे, ठीक है। स्पॉट एडमिशन में अब तुम्हें लगता है कि तुम्हारा कट ऑफ के हिसाब से नंबर आ जाएगा तो जा करके तुम।
स्लाइड अप कर देना और स्लाइड अप करने के बाद तुम्हें आसानी से हो सकता है तुम्हारा कॉलेज मिल जाए जो तुम चुन रहे थे। अगर तुम्हें लगता है कि स्पॉट में नामांकन कैसे लेना है, स्पॉट के बारे में तुम्हें समझ में नहीं आ रहा या कोई भी जानकारी लेनी है स्पॉट में या स्लाइड अप में, स्लाइड अप के बारे में कोई भी जानकारी लेनी है तो तुम मुझे कमेंट करके बताना, मैं अगली वीडियो में स्लाइड अप के बारे में भी सारी की जानकारी निकाल के दे दूंगा, ठीक है। आज की इस वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं। कोई भी कमेंट करके बताना, कोई भी सवाल हो, परेशानी हो तो ज़रूर बताना, सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे इस चैनल पर, ठीक है। आज के लिए इस वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं।